कि दोस्तों आज हम बात करते हैं थायराइड के एक पर्टिकुलर डिजीज के वारे में जो की होता है थायराइड नॉड्यूल या उसको हम कह सकते हैं थायराइड नेक में मिनम होता है तो जो जनरल डिसकस्षिन हम चाह Appro spoken करेंगे वह थायरा नाडू के बारे का होता है यह थायर मैंडियूल जो होता है एक गिल्टी होती है जो कि थायरोड लैंड के अंधर बनती है यह गिल्टी तुरूबी फीमेल्स में काफी कॉमन होती है मेल के बदले और प्रेगननसी दुटीन रहती है अरली में होती है बहुत जादा लेट एज में नहीं होती है इसके इसको एक्जामीन कराना बहुत जरूरी है क्योंकि एक स्टेज के बाद वो इतनी बढ़ जाती है कि शेप बाहर दिखने लगती है इसमें डाइगनोसिस जो है वो कि कई किसम के बनते हैं एक नॉड्यूल के अंदर कई डाइगनोसिस हो सकते हैं उसके लिए पहले डॉक्टर को एक्जामीन कराना ज़रूरी है यह गिल्टी अगर आप खुद एक्जामीन करना चाहें तो इसमें खास्यत होती है कि यह गिल्टी आपकी स्वैलविंग मूब्मेंट से उपर नीचे होती है जैसे कि आप अगर गिल्टी को पकड़के र घरख लडएं तो यह काफी बड़ी हो सकती है और इसमें कर tamे किसम की परब्लम भी हो सकती है अब हम इसका करेंगे किसको आगे क्या करना है सबसे पहले इसका एक्जामीन जोب डॉक्टर एक्जामीन करेंगे मौ माउस के अंदर एक्जामीन करना है का नेक Sé Valve करने के बाद इसको ultrasound commonest investigation होती है ultrasound thyroid ultrasound करा के इसका size इसके अंदर क्या है इसमें liquid भरा है या solid है और कितने है multiple है या एक है यह सब देखना जरूरी होता है यह जब देख लेते हैं और इसमें अगर हमें fluid दिखता है या liquid दिखता है तो इसमें बिनाइन होने का चांस काफी रहता है कि यह cancerous नहीं है लेकिन यह जरूरी भी नहीं है इसलिए आगे फर्दर भी investigation करनी होती है जो solid nodules होते हैं जिसमें fluid नहीं होता ultrasound में उन में cancer होने का चांस ज्यादा रहता है और वो उनका ultrasound की findings भी थोड़ी different होती है उन cases में हम next step में हम FNAC कराते हैं needle डाल के वो निकालते हैं थोड़ा सा और उसको examine करते हैं pathology lab में उसको examine किया जाता है और उसमें cancer rule out किया जाता है अब thyroid cancer की बात कर लेते हैं thyroid cancer कई type के होते हैं लेकिन जो commonest होता है जो हम देखते हैं जनल population में वह उसको बोलते हैं papillary carcinoma जो कि एक low grade malignancy मानी जाती है low grade malignancy इसलिए कि यह totally curable माना जाता है इसको time पे अगर आप हम remove कर दे कुछ दवाईयं लें और कुछ treatment करें तो यह normal life आदमीं जी सकता है thyroid thyroid cancer जो होता है वह किसमें ज्यादा होता है यह भी females में ज्यादा माना जाता है early age में होता है और इसके sign and symptoms क्या रहते हैं thyroid cancer में अगर अरली stage में होता है तो आप touch करेंगे तो आपको hard nodule देखेगा whereas the benign tumor जो होता benign nodule होता वह इतना hard नहीं होगा और soft थोड़ा सा softer में होता है यह cancerous जो होता है hard nodule होगा और कई दफ़ा हम देखते हैं कि multiple nodes भी neck में मिलेंगी आपको जगा जगा गोलियां दिखती है यहां feel होती है neck में तो यह thyroid cancer जो papillary क्या करना है अब thyroid cancer अगर डाइग्नोस हो जाए तो इसमें treatment जो है वह primarily surgery होता है इसमें thyroid हमें completely remove करना है जो गर्दन में बाकी जगा गिल्टियां है वह भी निकालनी होती है उसके बाद जब patient ठीक हो जाता है जब wound ठीक हो जाता है जब surgery का effect हो जाता है फिर patient को further हम कुछ test कराते हैं और इसके tumor markers को हम determine करते हैं time to time जो कि blood में circulate करते हैं और यह tumor markers से detect होता है कि दुबारा तो नहीं हुआ है और maximum number of cases में यह दुबारा नहीं होता है यह क्योर हो जाता है काफी patients को अगर हम complete thyroid remove नहीं करते हैं यह चोटा मोटा नॉड्यूल होता है तो उसमें radiation भी दी जाती है या radioactive iodine दी जाती है जिससे वह जो residual tumor हो वह भी खतम हो जाता है दोस्तों thyroid cancer के इलावा जो thyroid की commonest problem जो जिसको हम benign nodule भी बोलते हैं वह colloid goiter माना जाता है colloid goiter मतलब के गिलर जो कि common language में गिलर बोला जाता है आपने देखा होगा कहीं लेडी पुरानी लेडी बहुत बड़ी नेक लेके गुंगती है वह गिलर माना जाता है उसमें सबसे ज्यादा कारण जो काममनेस्ट होता है वह आउडीन डेफिशेंसी होती है अव्य डेफिशेंसी से थाइराइट ग्लैंड जो है वह एक्सेसिव बन जाता है और उसका बहुत बड़ा मास इफेक्ट रहता है नेक में लटकने लगता है और बहुत बड़ा साइज अचीव करता है लेकिन गॉइ अपर बहुत स्लों ग्रोइंग कुमर होता है और इसको आप शुरू की स्टेज में अगर चाहें तो वेट भी कर सकते हैं कुछ डॉक्त इसके लिए कुछ ट्रीटमेंट भी देते हैं लोग डोज दोस थारॉक्सीन दे सकते हैं प्रटैशियम हईड्रोकसाइड कर लिक्वि तो शेर जरूर करें और यह वीडियो जादा से जादा लोगों तक पहुंच जाएं और लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना भूलें